उलेकर परधान मंतरी मोधी ने पूरी तरह से चुनावी कमान संभाल ली है अगले कुछ दिनों में मज्य परदेश और 36 गड़ में परधान मंतरी मोधी के दौरे रहेंगे तो कल ग्वालियर दौरे पर प्रधान मंत्री मोदी रहेंगे जहां 3 अक्टूबर को जगदलपुर में रैली करेंगे और 5 अक्टूबर को फिर जवलपुर में सभा को संभोधित करेंगे तो लगातार प्रधान मंत्री मोदी मज्य प्रतेस और 36 गड़ की चुनावी कमान संभाले हुए हैं और अब लगातार उनके दौरे होने जा रहे हैं कल प्रधान मंत्री मोदी ग्वालियर पहुंच रहे हैं इसके अलाबा 3 अक्टूबर को प्रधान मंत्री मोदी एक जग्दलपुर में रैली करेंगे और इसके बाद 5 अक्टूबर को जबलपुर में भी एक सभा को संभोधित किया जाएगा तो लगातार ये तीन दौरे तो हैं ही इसके अलाबा भी उनके तमाम दौरे आगामी रहेंगे क्योंकि जिस तरह से प्रधान मंत्री मोदी और ग्रह मंत्री अमिश्चाह दोनों ने मद्यप्रदेश 36 गड़ को लेकर जो कमान सभाली है और साब तोर पर यहां पर भारती जनता पार्टी ने एक ही मकसद रखा है कि किसी भी हाल में मद्यप्रदेश 36 गड़ में जीत हासिल ही करनी है तो सिलान नियास के बाद सभा को संभोधित करेंगे प्रधान मंत्री मोदी लगातार मद्यप्रदेश 36 गड़ में रहने वाले हैं तीन अक्टूबर को जगदलपुर में एक रैली का आयजन किया जाएगा, पाँच अक्टूबर को जवलपुर से प्रधान मंत्री एक पाफ फिर से मध्य प्रदेश में उनका दोरा रहेगा, जहां वो हुंकार भरेंगे और कल दो अक्टूबर को प्रधान मंत्री मोधी गौ पूदित करने जा रहे हैं तो तीन अक्टूबर को जगदलपूर में रहेगी और फिर उसके अलाबा पांच अक्टूबर को जबलपूर में रहेगी तो लगातार प्रधानमंद्री मुदी के ये दौरे रहने बाले हैं चलिए हमारे साथ हमारे सहे होगी सूरे सर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं इसके राबा हमारे साथ उमीश पारसर हमारे साथ जुड़ गए हैं और जगदलपूर से हमारे साथ रजत बाचपी जुड़ गए हैं तो तीन हमारे साथ हमारे साथ ही जुड़ गए हैं और हम जान सुरज के पास चलते हैं सुरज प्रधानमंत्री मोधी मध्यप्रदेश 36 गड़ रहे हैं और जिस तरह से एक तरफ देखा जा रहा था कि आमित शहा मुख्य रॉल में नजरा रहा है थी कि उन्होंने कमान संबाली ते लिकिना प्रधानमंत्री मोधी भी लगातार लगातार व वह भी कंदे से कंदा मिलाकर अमिश्चाह के मध्यप्रदेश 136 गड़ पर फोकर जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोधी जवलपूर में पहुंचेगे जवलपूर का कुछ उनका कार्श कर्म रहेगा जी सूरज तो बहुत अच्छे परणमंत्री लगातार मध्यप्रदेश दोरे पर आ रहे हैं और हमने देखा है कई स्थानों पर अलग अलग जो स्थानों के हिसाब से मध्यप्रदेश बटा हुआ है चाहे हम मालवा निमाल की बात करें बिंदे बुंदेल खंड की बात करें गौल्ग 38 सीटें इस से आती हैं खासतों से 9 जले होते हैं जिसमें नरसिंग पुर की बात करें मंडला, डिनुरी, भारणागाट, सिवनी और छिनबाडा इन नौ जलों से होकटनी, इन नौ जलों से ये महाकॉसल बनता है और खास्तों से पिछली वारतीस सीटों में से करीब 24 सीटें ऐसी हैं जो कॉंग्रेस के पक्ष में थी और सिर्फ भारती अन्ता पार्टी को 13 सीटें मिली थी जिसमें एक सीट ऐसी थी 12 सीटें जहां पर निर्दली बिधायक थे तो यही करानी पिसली वार हमने देखा आदीवासियों की नाराजगी भी कहीं न कहीं भारती अन्ता पार्टी को जलनी पड़ी और पूरे महाकॉसल में सिर्फ 13 सीटें ही भारती अन्ता पार्टी के पाइए जिसमें खास्तों चलवाड़ा की बात करें तो पूरा क्लीन सुई हुआ था आठ सीटें हैं कांगरेस के पास थी तो ऐसे तमाम पूरे महाकॉसल की बात करें तो पिछली बार कहीं न कहीं आदिवासी की नाराजगी देखने को मिली थी 38 में से सिर्फ 24 सीटें भारती अन्ता पार्टी के पास थी लेकिन इस तरीके से हम देख रहे हैं लगातार भारती अन्ता पार्टी ने पिसले 4-5 साल में जो मैनत किये चाया आदिवासी को लगलग साधा हो हमने देखा चिंदवारा में संकर साय रगुनात साय जो आदिवासी बलिदान नेता सहीद कहलाते है उनकी मूर्तियां बनाई उनके नाम पर कॉलेज बनाया इसके बाद रानी दुर्गावती खास्तों से जो गौन रानी कहा जाता है उनके नाम पर एक समारक बनना इसका सुभारम जो सभूवी पूजन सिलान ना से प्रधानमंतिर ने दमोदी करेंगे और लगतार हम देख रहे हैं एक फोकस महाकौसल के साथ साथ विंध तरब भी है इसके पहले ही सैडोल को प्रधानमंतिरी का दौरा हुआ था तो बहुत महत्मूर दौरा है क्योंकि महाकौसल को साथ लिया तो सत्ता की चावी आपके पास है और पिसली बार जो कहीं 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 सकते हैं कि एक फेलियर या कमजोरी कहीं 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 भरतिंता पार्टी की रही उसे पूरा करना चाहती है बीजेपि और यही कराने के लगतार चाहा है चलिए सीधे ग्वालियर चलते हैं, ग्वालियर में कल बड़ा कारिक्रम होने जा रहा है, प्रधान मंत्री मोदी पहुँचेंगे, तमाब योजनाओं का शिलान नियास होना है, लोकारपण होना है, और क्या कुछ कल सौगात मंद्यपरदेश को ग्वालियर में मिल सकती है, यह भी देखना बड़ा दिल्चस्प होगा, उमिश किस तरह का कारिक्रम है, तैयारियां किस तरह की हो चुकी है, और यह दोरा कितना महत्पपूर रहेगा, यहां पर एक चीज़ और मैं थोड़ा सा जोड़ना चाहूँगा, एक तरप जहां नरेन सिंग तौमर को कमान दे कर एक नया दाओ तो बीजेपी ने चला है, अब मोदी के इस दोरे से कितनी और बूस्टिंग बीजेपी को ग्वालियर चंबल में मिलने वाली है, जी बिल्कुल देखिए, पहले जो आपका सवाल था कि क्या तैयारियां हैं, तो इस समय जो मेला ग्राउंड है, सवास्तल ह महीं खड़े हुए हैं, और आप पहले में पीछे के तस्वीरें बता देता हूँ, ये पूरा मंच है, जो गवालियर के एतियासिक किले की थीम पर यहां पर जो मंच है, बोस्ट सजाया गया है, और कल पीएम मोदी दो बचकर 55 मिनट पर यहां पर मंच पर पहुँचेंगे और एक आम सबा को संबोदित करेंगे, अगर बात की जाए तो चंबल की अगर समीकन को देखा जाए तो चंबल की 34 सीटें हैं, और वो सत्ता में काबिज होने के लिए मैतपूर योगदान देती हैं, अगर 2018 की बात की जाए, 2018 में यहां से 26 सीटें कॉंगरेस के खाते में आ की चाबी कहा जाता है, बहुत मेतपूर सीटें हैं, अगर नरेन सिंग तोमर की बात की जाए, तो जिस तरह से बीजेपी का सिर्फ एक ही मकसद है, वो है सिर्फ जीत और जीत, जीत के मंतर से ही बीजेपी चुनावी मैदान में हैं, और उसको चाहे कितने भी केंदर के बड के जो लिस्टा आ रही है, उसमें भी कई चोकाने वाले नाम हो गई, पिये मोदी का सिर्फ यही मंतर है, कि जो भी नेता खड़ा हो, जो भी केंदर के जो मंतर हैं, वो खड़े हो, चुनाव में जीत हासिल करना है, और सत्ता हासिल करनी है, वो जगे है, जहां से पूरे मध प्रदेश को साधना है, और आहमतोर पर देखा है कि कई बार बड़ी-बड़ी बैठके ग्वालियर में हुए, बड़े-बड़े कारिकरम ग्वालियर रहे, यही बचे रही, कि वहां से एक ऐसा संदिश BJP देना चाहेगी, जिससे कि BJP जादा से जादा वहां की सीटों पर इस बार जीत हासल कर पाए, चलिए अप सीदे जगदलपुर का रुक करते हैं, हमारे साथ लगातार रजट बाच्पई बने हुए हैं, रजट जगदलपुर में भी प्रधार मंतरी का दौरा होने बाला है, कितना महत्पपूर्ण यह दौरा है, और इससे पहले कुछ दो- लिस्ट अभी जारी नहीं हुई है, मध्यप्रदेश में जब प्रधार मंतरी का कारी करम हुआ, उसके बाद ही देर स्याम तक दूसरी लिस्ट जारी हुई, तो क्या ये भी हल चले चल रही हैं, ये भी बातचीत वहाँ पर हैं, कि प्रधार मंतरी के दोरे के बाद शायद रात तक, देर रात तक दूसरी लिस्ट भी वहाँ जारी हो जाएं? हाल फिलाल तो भारती जनता पार्टी के लोगों की नजर बस्तर की 12 विधान सबा सीटों पर है, लेकिन 2024 में जो लोगसबा के चुनाओं होने हैं, उसमें बस्तर की दो सीटे हैं, उत्तर बस्तर की कांकेर और दक्षेन बस्तर जहां अभी कॉंग्रेस का कबजा है, इन दोन हाल फिलाल की अगर बात की जाए तो पूरी 12 विधान सबा सीटों पर कॉंग्रेस का कबजा है, और भाजपा की लोग काफी शिदत से प्रयास में जुटे हैं कि किसी भी तरीके से अधिक से अधिक सीटें जो हैं, वो कॉंग्रेस से वापस चीनी जा सकें, इछले 5 साल की अ ने रहा मनतरी हमिश शाहा की भी एक रणनीती का हिस्सा भी माना जा रहा है कि जिस तरह हैं से उन्होंने पूरे जो दाओ को सैट किया है, किस तरह है से एक कादम आगे चलना है, कौन से दौरे हम्ःत्वपूर्ण है, किस की कहा सफ़ा करानी है, ये भी उनका एक प्लानिं सबसे बड़ा फेश है चाहे मध्य प्रदेश हो चाहे 36 गर लेकिन कितना ये कामगर होने बाला है ये देखना दिल चस्प होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं जल्द बापस आएंगे